हेलो बच्चों, हमने अपने पिछले लेसन में सीखा किस प्रकार हम छोटे नंबरों के expanded form लिख सकते हैं। आज इस लेसन में हम पाँच और छः डिजिट के नंबरों के expanded form लिखेंगे। चलिए सबसे पहले अपनी याददाश्त ताज़ा कर लेते हैं, यानी पिछले लेसन को रिवाइज कर लेते हैं। 5637 का expanded form क्या होगा? हमने कैसे सीखा था? सबसे पहले लिख दीजिए O यानी वंस, T यानी टेंस, H यानी हंड्रेड और TH यानी थाउजेंड। हर एक डिजिट के दाईं तरफ से यानी वंस पोजीशन से चालू करते हुए, और फिर लिखिए इक्वल टू और वंस पोजीशन से चालू करिए। यहाँ पे सेवन वंस है तो सेवन लिखा, प्लस थ्री टेंस है यानी थर्टी, सिक्स हंड्रेड है यानी सिक्स हंड्रेड, सिक्स जीरो जीरो और फाइव थाउजेंड है यानी फाइव थाउजेंड। तो इसका expanded form हो गया फाइव सिक्स थ्री सेवन का expanded form हो गया five thousand plus six hundred plus thirty plus seven, ठीक है ना। तो यह हमने पिछले लेसन में सीखा। पर यदि नंबर बहुत बड़े हो, जैसे कि one lakh sixty five thousand ninety eight या two lakh fifty six thousand eight hundred and ninety, तो इसका expanded form लिखना तो बहुत मुश्किल होगा। यही सोच रहे हैं ना आप? नहीं, यह भी आसान होता है। सबसे जरूरी है आप वन से लेके आगे नंबर्स का क्रम याद रखें। वन, इसमें कोई जीरो नहीं होता तो वंस, टेंस प्लेस जिसमें एक जीरो होता है, हंड्रेड्स प्लेस ये जिसमें दो जीरो होता है, थाउजेंड्स प्लेस जिसमें तीन जीरो होते हैं, टेन थाउजेंड जिसमें चार जीरो होते हैं, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, ये टेन थाउजेंड में चार जीरो होते हैं, और लाख जिसमें पांच जीरो होते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है ना। यह याद रखिए, सारी पोजीशन याद रखिए और उसके नंबर्स में कितने जीरो होते हैं यह याद रखिए, फिर लिखना बहुत आसान है। चलिए एक उदाहरण लेते हैं। एक कंप्यूटर की कीमत है वन वन सिक्स एट नाइन रुपीस यानी eleven thousand six hundred and eighty nine rupees, जो हमें expanded form में लिखना है। सबसे पहले O यानी वंस, T यानी टेंस, H यानी हंड्रेड, टी एच यानी थाउजेंड और टी टी एच यानी टेन थाउजेंड लिख दीजिए। यह लिखना बिल्कुल नहीं भूलिए, नहीं तो आप दिमाग में कर रहे होगे तो गलती कर सकते हैं। और फिर सबसे दाएं तरफ से चालू करिए, नाइन वंस यानी नाइन, एट टेंस यानी एट्टी, एट टेंस यानी एट्टी, टेंस में एक ज़ीरो होता है। सिक्स हंड्रेड्स यानी सिक्स हंड्रेड, हंड्रेड में दो ज़ीरो होते हैं, सिक्स ज़ीरो ज़ीरो। वन थाउजेंड यानी one zero zero zero, one thousand में जैसे मैंने वो टेबल में बताया तीन ज़ीरो होते हैं। कितने टेन थाउजेंड है? वन टेन थाउजेंड, तो वन टेन थाउजेंड यानी one zero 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 zero, ten thousand में चार ज़ीरो होते हैं। तो इस नंबर का expanded form हो गया ten thousand plus one thousand plus six hundred plus eighty plus nine. तो अगर आप यहाँ पे ठीक से लिखे और ये याद रखिए कि हंड्रेड में कितने ज़ीरो होते, थाउजेंड में कितने ज़ीरो होते, टेन थाउजेंड में, तो आप बिल्कुल ठीक उत्तर पर आएंगे। एक और उदाहरण लेते हैं। मान लीजिए एक टीवी की कीमत है twenty nine thousand five hundred and eighty six, जो हम expanded form में लिखेंगे। सबसे पहले लिख दिया O T H T H और टी टी एच, ठीक है ना, और फिर लगाया इक्वल टू और वंस पोजीशन से चालू किया। सिक्स वंस यानी सिक्स, एट टेंस यानी eighty eight zero plus five hundreds यानी five zero zero, nine thousand यानी nine zero zero zero, one thousand में थ्री ज़ीरो होते हैं तो इसलिए नाइन थाउजेंड, और टू टेन थाउजेंड यानी twenty thousand, two zero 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 zero. मैंने बहुत बार देखा है बच्चे यहाँ पे सिर्फ तीन ज़ीरो लगाते हैं, ये टेन थाउजेंड है तो उसमें चार ज़ीरो होते हैं। कभी आपको भूल भी जाओ कितने ज़ीरो होते हैं तो लिखने के बाद फिर से टेस्ट कर लीजिए, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, तो टू टेन थाउजेंड, तो यह ठीक है, ठीक है ना। एक और उदाहरण लेते हैं। एक शहर की जनसंख्या है इतनी बड़ी, three eight two eight one five यानी three lakh eighty two thousand eight hundred and fifteen. चलिए इसका expanded form लिखते हैं। वापिस से लिखिए O यानी वंस, T यानी टेंस, H यानी हंड्रेड, टी एच यानी थाउजेंड, टी टी एच यानी टेन थाउजेंड और L यानी लैक्स। अब expanded form लिखने के लिए वंस पोजीशन से चालू करिए। फाइव वंस प्लस वन टेंस तो टेन, एट हंड्रेड्स यानी eight zero zero, two thousands यानी two thousand, two zero zero zero, eight ten thousand यानी eight zero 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 zero, ten thousand में चार ज़ीरो होते हैं, और थ्री लैक्स यानी थ्री और पाँच ज़ीरो। भूल गए लैक्स में कितने ज़ीरो होते हैं तो ज़ीरो लिखिए, कब बाई चांस आपने एक ज़्यादा ज़ीरो भी लगा दिया तो आपको मालूम पड़ जाएगा। Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh. अगर आपने एक कम ज़ीरो लगाया होता तो आपको मालूम पड़ जाता, या एक ज़्यादा ज़ीरो लगाया तो उसको मिटा दीजिए। तो गलती भी हो जाइए तो क्रॉस चेक करिए, ठीक है ना। क्रॉस चेक नहीं करेंगे या वापस से नहीं सोचेंगे तो आपको मालूम नहीं पड़ेगा आपने क्या गलती करी, ठीक है ना।
एक आखिरी उदाहरण लेते हैं। मनीराम ने एक घर खरीदा, उसने दिए three lakhs five hundred and fifty rupees. इसको अपन expanded form में लिखते हैं। सबसे पहले लिख दीजिए O T H T H T T H और एल, और चालू करिए वंस पोजीशन पे। यहाँ पे वंस पोजीशन पे क्या है, कितने जीरो कितने ही हैं, कोई भी नहीं है तो कुछ लिखने की जरूरत नहीं है। टेंस पोजीशन पे कितने टेंस है, फाइव टेंस यानी फिफ्टी, फाइव टेंस यानी फाइव जीरो, टेंस में एक जीरो होता है। कितने हंड्रेड से, फाइव हंड्रेड, तो फाइव जीरो जीरो। कितने थाउजेंड से, कोई थाउजेंड नहीं है तो छोड़ दीजिए। कितने टेन थाउजेंड है, कोई टेन थाउजेंड नहीं, जीरो टेन थाउजेंड है तो यहाँ पे जीरो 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 लिखने की कोई जरूरत नहीं। कितने लैक्स है, थ्री लैक्स, तो लिख दीजिए थ्री लैक्स। लैक्स में पांच जीरो होते हैं तो थ्री और पांच जीरो, तो इसका expanded form हो गया three lakh plus five hundred plus fifty. ठीक है ना बच्चों? तो जहां पे भी अपन को प्लेस वैल्यू में जीरो से उसको यहाँ नहीं लिखते, जैसे जीरो वंस थे तो यहाँ लिखा नहीं, जीरो थाउजेंड से तो नहीं लिखा, जीरो टेन थाउजेंड है तो नहीं लिखा। ठीक है ना? तो खूब प्रैक्टिस करिए बच्चों, फिर मिलेंगे, मज़ा करिए, बाय बाय।